हेल्दी बनाना पैन्केक्स बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी गेहूं काटा, वन टीस्पून जैगरी पाउडर, हाफ टीस्पून सिनेमन पाउडर या दालचिनी का पाउडर, वन पिंच इनो, वन पिंच सॉल्ट, टू टेबल स्पून दही, एक गिलास दूद, एक मैश किया हुआ राइब बनाना, से पहले हमें एक कंच के बाउड में आटा डालेंगे, जैगरी पाउडर डाल देंगे, सिनेमन पाउडर डालेंगे, मग डालेंगे, टू टेबल स्पून दही डाल देंगे, हाफ गिलास दूद डाल कर इसे मिक्स करेंगे, फ़ड़ा सा दूद और डाल लेंगे और फिर से इसे मिक्स करेंगे, मैश किये हुए बनाना इसमें एड़ कर देंगे, इनो डालेंगे, इनो को अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो चलिए अब पैनकेक बनाना स्टार्ट करते हैं, अब से पहले हम तवे पे बटर लगा लेते हैं, टू टेबल स्पून बैटर हम तवे पे डाल देंगे, उसके बाद मेश को कुछ इस तरह से फैलाएंगे, इसको चेले की तरह गोल गोल नहीं फैलाना है, अदर्वाइस हमारे पैनकेक्स फ्लॉफी नहीं बनेंगे, जब पैनकेक का कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा, तब हम इसे पलट देंगे और दूसरी साइट से भी सेख लेंगे, पैनकेक रेडी हो गया है, अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे, मैं पैनकेक के ओपर हनी डाल रही हूँ और फिर इसे सर्व करूंगी, आप अपनी च्वाई से कोई भी ड्राइफ फ्रूट्स डाल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनाना पैनकेक बना है, मेरी बेटी को तो बहुत ही पसंद आया है, आप भी इसे अपने घर पे जुरूर ट्राई करिए, और अपना एक्सपेरियंस दरना टी स्नैक और मॉर के साथ में शेयर करिए, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और मेरे वीडियो को लाइक करिए, थैंक्यू,